नमस्कार, BCN NEWS के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बॉलीवुड में बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा की कभी तूती बोलती थी। एक समय ऐसा भी था जब फिल्मों के निर्माता निर्देशक अपनी फिल्मों में हीमैन धर्मेंद्र और एंग्री यंग मैन अमिताभ की जगह शत्रुघ्न सिन्हा को तरजीह देते थे। शत्रुघ्न सिन्हा बॉलीवुड के ऐसे पहले अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मों के साथ साथ राजनीति में भी एक सफल पारी खेली। आज ही के दिन 9 दिसंबर 1945 में उनका जन्म हुआ।
बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा का जन्म 9 दिसंबर 1945 को पटना के कदमकुआ स्थित घर में हुआ था। इसका निर्माण उनके पिता डॉक्टर भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा ने करवाया था। शत्रुघ्न सिन्हा के इस घर में तब के बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता, क्रिकेटर और पॉलिटिशियन भी पधार चुके हैं। शत्रुघ्न सिन्हा के तीनों बड़े भाई साइंटिस्ट, इंजीनियर और डॉक्टर थे। ऐसे में पिता चाहते थे कि उनका छोटा बेटा भी अपने तीनों बड़े भाइयों की तरह या तो डॉक्टर बने या साइंटिस्ट, पर शत्रुघ्न सिन्हा को ये दोनों फील्ड उनकी रुचि के करीब नहीं लगे। ऐसे में एक दिन शत्रुघ्न सिन्हा ने पिता को बिना बताए पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट से फॉर्म मंगवाया। अब मुश्किल यह थी कि उस पर गार्डियन कौन बनेगा, पिता साइन करने से रहे। ऐसे में बड़े भाई लखन सहारा बने, उन्होंने फॉर्म पर साइन किया। इस तरह शत्रुघ्न सिन्हा की जिंदगी का रुख बदल गया। आम जीवन में शत्रुघ्न सिन्हा एक सरल इंसान के रूप में जाने जाते हैं। उनके जानने वालों का भी कहना है कि उनके जैसा स्वभाव वाला इंसान बहुत कम देखने को मिलता है। हर समय सबकी मदद के लिए तैयार रहना तो कोई उनसे सीखे। साथ ही कई मौकों पर वह अपने भाषणों में अपना तीखा अंदाज भी दर्शाते हैं। उन्हें सबसे पहले देवानंद के साथ फिल्म प्रेम पुजारी में अभिनय करने का मौका मिला। उसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा और एक से एक हिट फिल्में देते चले गए।
भारत के चंद ताकतवर महिलाओं की सूची में शुमार सोनिया गांधी का जन्म 9 दिसंबर 1946 को इटली के छोटे से गांव लुसियाना में हुआ था। इनका वास्तविक नाम एडविक एंटोनिया अल्बिनो माइनो है। सोनिया गांधी के पिता स्टेफिनो भवन निर्माण ठेकेदार और पूर्व फासिस्ट सिपाही थे। सोनिया गांधी का परिवार आज भी इटली के उर्बासनों के निकट रहता है।
इटली के एक बेहद मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध होने के बावजूद आज सोनिया गांधी भारत की ताकतवर महिलाओं की फेहरिस्त में उत्कृष्ट स्थान रखती है। इसी से स्पष्ट हो जाता है कि सोनिया गांधी बेहद प्रभावी और दृढ़ व्यक्तित्व वाली महिला है। पति राजीव गांधी के निधन के बाद सोनिया गांधी ने अकेले अपने बल पर राजनीति में एक अहम मुकाम पाया है। सोनिया गांधी उस समय बिल्कुल अकेली पड़ गई थी जब उनके परिवार में उन्हें मार्गदर्शन देने वाला कोई नहीं था। इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की हत्या ने उन्हें अकेला कर दिया था।
ऐसे हालातों में भी उन्होंने अपना हौसला नहीं खोया, परिवार और अपने बच्चों की पूरी देखभाल की। यह लगातार 10 वर्षों से कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर नियुक्त है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। राजनीतिक परिवार में विवाह होने के बाद भी सोनिया गांधी बहुत लंबे समय तक राजनीति से दूर रही, लेकिन फिर भी वह आक्षेपों से बच नहीं पाई। राजीव गांधी पर जब बोफोर्स तोपों की खरीदी फरोख्त में घोटाले का आरोप लगा तो उसमें क्वात्रोची नामक इटली के एक व्यवसाय की भूमिका भी संदेह के घेरे में आ गई। वह क्वात्रोची कोई और नहीं, सोनिया गांधी का बहुत अच्छा मित्र था। भारतीय मूल का ना होना हमेशा ही विरोधी पार्टियों को खटकता रहा है। यहाँ तक कि जब गठबंधन वाली सरकार के विजय होने के बाद उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त किए जाने की बात उठी तो सुषमा स्वराज और उमा भारती ने यह घोषणा कर दी थी कि अगर वह प्रधानमंत्री बन गए तो वह दोनों अपना सिर मुंडवा लेंगी और आजीवन जमीन पर ही सोएंगी।
महेंद्रनाथ मुल्ला भारतीय नौसेना के जाबाज ऑफिसर थे। वे भारतीय समुद्रवाहक पोत आईएनएस खुकरी के कप्तान थे। आज ही के दिन 9 दिसंबर 1971 को उनका निधन हुआ था।
महेंद्रनाथ मुल्ला का जन्म 15 मई 1926 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में हुआ था। उन्होंने 1 मई 1948 को भारतीय नौसेना में कमीशन प्राप्त की थी। वे भारतीय नौसेना के जाबाज ऑफिसर थे। वे भारतीय समुद्रवाहक पोत आईएनएस खुकरी के कप्तान थे। वर्ष 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में केवल एक अवसर ही ऐसा आया जब पाकिस्तानी नौसेना ने भारतीय नौसेना को नुकसान पहुंचाया। भारतीय नौसेना को अंदाजा था कि युद्ध शुरू होने पर पाकिस्तानी पनडुब्बियां मुंबई के बंदरगाह को अपना निशाना बनाएगी, इसलिए उन्होंने तय किया कि लड़ाई शुरू होने से पहले सारे नौसेना फ्लीट को मुंबई से बाहर ले जाया जाए। जब 2 और 3 दिसंबर की रात को नौसेना के पोत मुंबई छोड़ रहे थे, तब उन्हें यह अंदाजा ही नहीं था कि एक पाकिस्तानी पनडुब्बी पीएनएस हंगोर ठीक उनके नीचे उन्हें डुबा देने के लिए तैयार खड़ी थी। उस पनडुब्बी में तैनात तत्कालीन पाकिस्तानी नौसेना के लेफ्टिनेंट कमांडर और बाद में रियर एडमिरल बने तस्नीम अहमद के अनुसार पूरा का पूरा भारतीय फ्लीट हमारे सिर के ऊपर से गुजरा और हम हाथ मलते रह गए, क्योंकि हमारे पास हमला करने के आदेश नहीं थे, क्योंकि युद्ध औपचारिक रूप से शुरू नहीं हुआ था। नियंत्रण कक्ष में कई लोगों ने टारपीडो फायर करने के लिए बहुत जोर डाला, लेकिन हमने उनकी बात नहीं सुनी। हमला करना युद्ध करने जैसा होता है। मैं उस समय मात्र लेफ्टिनेंट कमांडर था। मैं अपनी तरफ से तो लड़ाई शुरू नहीं कर सकता था।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।